सुप्रभात बच्चों, आज मैं हिंदी की इस कक्षा में आप लोगों को अनुस्वार यानी कि बिंदु और अनुनासिक यानी कि चंद्र बिंदु की मात्रा तथा उसके प्रयोग के बारे में बतलाऊँगी। अनुस्वार जिन शब्दों में नासिका यानी कि नाक का प्रयोग हो, वहाँ अनुस्वार का प्रयोग होता है। जिन शब्दों में मुख और नासिका दोनों का प्रयोग हो, वहाँ चंद्र बिंदु का प्रयोग होता है। तो बच्चों, आज हम सीखेंगे अनुस्वार और चंद्र बिंदु की मात्रा। सबसे पहले अनुस्वार सीखते हैं। अनुस्वार का चिन्ह ऐसा होता है। चलिए अब हम देखते हैं कि अंक की मात्रा कैसे लगाते हैं। अनुस्वार की मात्रा वाले शब्द। अ, अंक की मात्रा डा, अंडा। प, त, अंक की मात्रा ग, पतंग। ब, अंक की मात्रा द, र, बंदर। स, अंक की मात्रा त, रा, संतरा। अब हम अंक की मात्रा वाले कुछ शब्दों को चित्र के साथ देखेंगे। मंदिर, पंखा, कंगन। पढ़ो और समझो। रंग, झंडा, डंडा, ठंडा, नंदन, चंदन, वंदन, बंधन, अंगूर, लंगूर, सुंदर, बंदर, जंगल, दंगल, मंगल, कंकड़। इन्हें हम लोग पढ़ेंगे और अच्छे से समझेंगे। अब हम लोग कविता पढ़ते हैं, जिसमें अंक की मात्रा का प्रयोग हुआ है। खाता था मंगल अंगूर, झपट पड़ा उस पर लंगूर, डंडा ले दौरा संगम, भाग गया सरपट लंगूर। अब हम अनुनासिक की मात्रा कैसे लगाते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। अनुनासिक का चिन्ह यानी कि चंद्रबिंदु का चिन्ह इस प्रकार होता है। अनुनासिक की मात्रा वाले शब्द। ऊ, चंद्रबिंदु, ट, ऊंट। आ, चंद्रबिंदु, ख, आंख। चा, चंद्रबिंदु, द, चाँद। दा, चंद्रबिंदु, त, दांत। अब हम चंद्रबिंदु की मात्रा वाले कुछ शब्दों को चित्र के साथ देखेंगे। सांप, अंगूठी। पढ़ो और समझो।
बूंद, सूंड, मुँह, ऊँट, मूछ, पूंछ, धुआँ, कुआँ, पाँव, छाँव, गाँव, बाँस, आंवला, सांवला, अंगूठी, बांसुरी। अब हम कहानी पढ़ेंगे जिसमें चंद्रबिंदु की मात्रा का प्रयोग हुआ है। चंद्रबिंदु और अंक की मात्रा। एक गाँव था, चांदीपुर। उस गाँव में बहुत से चूहे थे। चूहों के दांत तीखे थे। उनकी पूंछें लंबी थी, मूछें भी बड़ी बड़ी थी। चूहे बहुत तंग करते थे। एक बार चूहे राजा की अंगूठी ले गए। राजा मुँह लटकाकर बैठ गया। एक दिन एक बांसुरी वाला आया। उसका रंग सांवला था। वह बोला, मैं यहाँ से सारे चूहे भगा दूँगा। बांसुरी वाला आँगन में गया। उसने बांसुरी बजाई, सारे चूहे निकलकर आँगन में आ गए। चूहों को लेकर वह जंगल पहुँचा। उसने एक गुफा में चूहों को बंद कर दिया। राजा ने उसे मुँह मांगा, इनाम दिया। राजा खुश था। बांसुरी वाला बांसुरी बजाते बजाते जंगल की ओर निकल गया। अंक की मात्रा को अनुस्वार की मात्रा भी कहते हैं और अनुनासिक यानी कि चंद्र बिंदु की मात्रा को अनुनासिक कहते हैं। अब कुछ अभ्यास का कार्य है बच्चों, दिए गए प्रश्नों को अपनी कॉपी में आप लोगों को करना है। समझ के अंक की मात्रा और पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नदी के किनारे मेरा गाँव है, मेरे घर के पास कुआँ है, कुएँ के पास आंवले का पेड़ है, पेड़ की छांव में हम खेलते हैं। झांसी में मेरी नानी आई है, वह मेरे लिए बांसुरी लाई है। बांसुरी की धुन सुनकर मेरा भाई हंसने लगा। मेरे पैर में कांटा लग गया, मैं कुएँ की मुंडेर पर बैठकर कांटा निकालने लगा। इसे आप लोग ध्यान से इस कहानी को पढ़िएगा और प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा।
जो भी प्रश्न है, इस कहानी के अंदर से ही प्रश्न पूछे गए हैं। इन्हीं कहानी में आपको उत्तर, उन प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। इसलिए इस कहानी को ध्यानपूर्वक पढ़िएगा और प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा। चंद्रबिंदु की है। कुएँ के पास किसका पेड़ था? नानी कहाँ से आई थी? भाई किसकी धुन सुनकर हंसने लगा? खाली स्थान भरिए। मेरे घर के पास डैश है। मेरे पैर में डैश लग गया। पेड़ की डैश में हम खेलते हैं। सही तुक वाले शब्द लिखिए। पाँव, गांव, बाटा, कांटा, कुआँ, आंवला। इस प्रकार आपको सही तुक वाले शब्द को उस कहानी में पढ़ के जो भी आए हैं उनको लिखिएगा। उचित शब्दों से खाली स्थान भरिए। डैश का दिन था। आकाश में डैश निकल, निकला है। मेरे डैश साफ़ हैं। डैश में झंडा लगा है। बांसुरी डैश से बजती है। पेड़ पर डैश बैठा है। यहाँ पे आपको हेल्प बॉक्स दिए गए हैं, उनमें से उत्तर ढूंढ के लिखना है। निम्नलिखित शब्दों में अंक की मात्रा या चंद्र बिंदु लगाकर लिखना है। आप लोगों के सुविधा अनुसार चित्र भी दिए गए हैं। चित्र को देखकर, समझकर लिखना है कहाँ पे चंद्र बिंदु की मात्रा लगेगी और कहाँ पे अंक की मात्रा लगेगी। इसे आप लोग ध्यानपूर्वक देखकर, पढ़कर, समझकर लिखिएगा। धन्यवाद।